रडार में आओगे तो रगड़ दिए जाओ, तोड़ के रख देंगे अगर अकड़ दिखाओगे। दिखाएँगे असलियत रंगबाजी का तुमको भी, कभी घूमते घुमाते जब आजमगढ़ आओ।
नमस्कार, BADLEGA BHARAT देख रहे हैं आप और इस वक्त हम लोग आज़मगढ़ ज़िले में हैं और यहाँ पर एक फिल्म की शूटिंग चल रही है। दाहिनी तरफ फिल्म की शूटिंग चल रही है। अ, भदली का ये क्षेत्र है और एक फिल्म की यहाँ पे शूटिंग चल रही है। बहरहाल अ, हम लोग बातचीत करने आए हैं आज़मगढ़ के एक ऐसे होनहार कलाकार से अ, जिन्होंने यूट्यूब पे ठुल्लू बॉयज़ नाम से अपना एक यूट्यूब चैनल बनाया हुआ है और उस पर वो लोग मिल करके जो उनकी इंटायर टीम है, एक से बढ़कर एक एक्शन सीन जो स्पूफ होते हैं साउथ इंडियन फिल्मों के, उसका स्पूफ बना करके डालते हैं और यकीन मानिए कि ऐसे ऐसे ध- धमाकेदार स्पूफ वो तैयार करते हैं कि आ, सोचने पे इंसान देखने के बाद मजबूर हो जाता है कि ये वाला रियल से भी बेहतर है। आ, तो उन्हीं आ, जो ठुल्लू बॉयज़ की जो टीम है उनमें से एक है गौरव गौरव पांडे। पांडे लिखते हैं ना, गौरव पांडे।
जी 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 भैया,
गौरव पांडे हैं, उनसे हम लोग बातचीत करेंगे। आ, जो जैसा कि मैंने बताया एक फिल्म की शूटिंग हो रही है और उस फिल्म में आपने एक खलनायक का यानी विलेन का रोल किया है। आप इनके चेहरे को देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं, गुंडा मवाली बने हैं। तो देर ना करते हुए गौरव से बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इस तरफ उनका झुकाव कैसे हुआ और बड़े ही कमाल के एक्टर हैं, एक्टर हैं इनकी टीम में और ठुल्लू बॉयज़ की पूरी टीम जो है सब में असीम प्रतिभा भरी हुई है। तो एक नए संकेत हैं, चाहे वो मुंबईया फिल्म हो चाहे वो भोजपुरी फिल्म हो, उसके लिए अच्छे संकेत हैं कि इस तरह के एक्टर्स सामने आ रहे हैं। तो गौरव, स्वागत है आपका। पहले
बहुत बहुत धन्यवाद वसीम भैया कि आपने आ, मुझे मौका दिया बोलने का।
अपने बारे में बताएं पहले।
आ, मैं गौरव पांडे हूँ और छोटा सा अभिनेता हूँ। यूट्यूब से ही हम लोग शुरुआत किए हैं। आ, अभी धीरे धीरे छोटी छोटी फिल्में मिलने लगी है और इसमें भी देखिए इनकी फिल्म है भैया की और इसमें मुझे विलन का रोल मिला है, लीड विलन का। मैं काफ़ी खुश हूँ कि कहाँ यूट्यूब पे छोटे छोटे रोल करता था, कहाँ धीरे धीरे लोग बड़े के लिए लोग तलाश रहे हैं। मैंने रोल प्ले भी किया था तो डायरेक्टर साहब सर्वेश भैया बहुत प्रसन्न भी हुए थे और कहे थे कि आपको देखते हुए एक कहानी लिखी जाएगी, अब बढ़िया कहानी लिखेंगे।
हम्म, क्या बात है।
हाँ जी।
अच्छा, तो इसमें आपका जो चरित्र है उसका नाम क्या है? इस तरह का गेटअप क्यों बनाया हुआ आपने?
इसमें चरित्र मेरा, चूँकि कहानी मुझे बहुत बढ़िया से पता नहीं है, लेकिन मेरा यम यम नाम है इसमें, तो इसमें मुझे एक प्रकार से मुझे लगता है कि यमराज टाइप का रोल है, जो सबको मार काट, बस यही इसका रोल है। <laughs> मतलब बहुत डरावना लुक है और लुक के माध्यम से आप देख ही रहे हैं कि कटा पटा चेहरा है, तो अच्छे खासे चेहरे की <laughs> माँ बहन कर दी गई है। <laughs>
और हाथ में ये क्या बोलते हैं?
ये यही यही मेरा समझ लीजिए कि असलाह है या हथियार यही मेरा है, यम का असलाह यही है।
हथियार है, यम का असलाहा है। हम्म, तो एक बार हम लोग आगे भी बातचीत करें तो उससे पहले मैं चाहता हूं कि एक बार आप थोड़ा कुछ इस फिल्म में जो भी आपका शूट हुआ हो उसमें क्या डायलॉग बोला है आपने, तो कुछ अगर करके दिखा पाए।
और जी इसमें डाला गया था कि हे यम नाम है हमरा, यम के आगे सब बेकार। खूब
तो थोड़ा एक बार बोल के दिखाइए उसी लाइन में।
अभी एक लाइन देखना पड़ेगा मुझे फिर।
हम्म,
ए यम नाम है हमारा, यम का मतलब यमराज, जो सबके प्राणों पे करता है राज, वही है यमराज। <laughs> ये इस फ़िल्म का डायलॉग है।
आ, तो आपने देखा किस तरह के नेचुरल एक्टर हैं और तुरंत जैसे मैंने रिक्वेस्ट किया इन्होंने उस चीज़ को करके दिखाया। अब गौरव, मैं चाहता हूं कि आप अपनी पृष्ठभूमि के बारे में बताएं, कहाँ घर है और इस तरफ कैसे झुका हुआ है?
पृष्ठभूमि जी भैया, मैं जिस गांव से हूँ कि उस गांव में ना ही कोई गायक है और ना ही कोई अभिनेता है, मैं उस गांव से हूँ।
क्या बात, अच्छा।
और मेरे अगल बगल कुछ पॉलिटिशियन थे जो मंच पे भाषण वगैरह देते थे, तो मैं उन्हीं से इंस्पायर हुआ कि मेरी धड़क वहीं से खुली, क्योंकि मैं भी उनके साथ साथ कुछ दो शब्द बोलता था तो मेरी धड़क खुली। और मेरे कुछ दोस्त थे जो यूट्यूब फील्ड में जुड़े हुए थे, जैसे सोनू डांसर हो गए, राहुल यादव हो गए, वीपी शर्मा हो गए, ये लोग ऑलरेडी यूट्यूब पे काफ़ी छाए हुए थे उस टाइम। तो ये हमको पॉलिटिशियन की नज़र से लोग देखते थे। तो एक बार हमारी मुलाकात फिर जब ये शूट कर रहे थे तो मैं वहाँ गया, तो इन्होंने कहा कि गौरव भाई जिस तरीके से आप मंच साझा करते हैं उस तरीके से ये ये वाली फील्ड भी आप कर सकते हैं। तो मुझे कहा नहीं भाई मेरे बस की बात नहीं है, मुझे हंसी आ जाती है। लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं आप कर सकते हैं। तो फिर वो एक पंद्रह अगस्त पे कुछ देशभक्ति वीडियो शूट कर रहे थे, तो उसमें मुझे भीड़ में बस चलना था। तो भीड़ में जब मैं चला तो अब इन लोगों को क्या दिखा कि कहे कि भीड़ में भी आप यूनिक दिख रहे थे। तो जब मैं भीड़ में यूनिक दिखा तो फिर कहे कि अब आपकी शुरुआत यहीं से हो गई है और अगली एक स्क्रिप्ट लिख रहे हैं, आप उस स्क्रिप्ट पे काम करिए। और थोड़ा सा मैं पहले से ही थोड़ा सा हेल्दी टाइप का था, तो इन्होंने अपने उस यूट्यूब वाली फील्ड में मुझे निगेटिव कैरेक्टर दिया, विलन का रोल दिया, और मैं हीरोइन का उसमें भाई बना हुआ था। तो वहीं से शुरुआत हो गई, यूट्यूब से ही शुरुआत हो गई। फिर धीरे धीरे छोटा ही रोल किया, लेकिन बड़े भैया दिनेश भैया के साथ काम किया, बड़े भैया संतोष श्रीवास्तव के साथ काम किया, संजय पांडे भैया विलन है, दिग्गज विलन है भोजपुरी फिल्मों के, जो कि आजमगढ़ के ही धरती से हैं, उनके साथ काम किया, प्रवेश लाल के साथ काम किया, रितेश पांडे जी के साथ काम किया।
निरहुआ वगैरह तो ब, बड़े स्टार हैं।
जी
जब आपके स्पूफ को देखा उन्होंने, जो आप लोग ठुल्लू बॉयज पे अपडेट करते हैं, तो क्या कहना था दिनेश लाल यादव का?
जी। जैसे कि स्पूफ बनाते हैं, लेकिन एक बार हमने निरहुआ हिंदुस्तानी का भी स्पूफ बना दिया था, जिसमें मैं संजय पांडे विलन बन गया था और हमारे वीपी भैया जो थे वो निरहुआ बन गए थे।
अच्छा। अच्छा।
तो जब उनके यहाँ पहुंची, संजय भैया के पास पहुंची, जो विलन थे उस फिल्म के मेन वाले विलन थे, तो वो मुझे देखे तो कहे लगता दूसरा संजय आ गया। <laughs> तो दूसरा संजय आ गया, तो फिर उन्होंने मुझे बहुत प्रोत्साहन किया, उन्होंने अपनी आईडी से उस वीडियो को डाउनलोड करके अपलोड किया। फिर मेरी उनसे वही वहीं से उनकी देन, मतलब इसी स्पूफ की देन है कि मेरी उनसे फ़ोन से बात होने लगी और आ, मतलब मेरी डेली लगभग दो तीन दिन पे उनसे बात हो जाती है और मुझे वो प्रोत्साहित करते रहते हैं। कभी कभी मैं डीमोटिवेट हो जाता हूँ या कुछ भी होता है तो जैसे संतोष भैया हो गए तो वो मुझे फ़ोन करके कहते हैं कि डीमोटिवेट मत हो, इस फील्ड इस फील्ड में बहुत संघर्ष है और तुम लगभग सेवेंटी परसेंट पहुँच चुके हो अपने मंजिल तक, तीस परसेंट बचा, आप भटको नहीं। तो ये ये मोटिवेशन संजय भैया का भी रहता है, ये मोटिवेशन संतोष भैया का भी रहता है।
फिर ठुल्लू बॉयज़ की शुरुआत कहाँ से हुई?
ठुल्लू बॉयज़ की शुरुआत भैया जैसे ये हुई कि मेरा एक चैनल था गौरव पांडे के नाम से था, तो मैं जैसे कोई भी चीज़ डालता था और उस पर वीडियो जब डालता था और जब हम पब्लिक में जाते थे तो लोग कहते थे कि गौरव पांडे के चैनल पे ये वीडियो आ गई। ये चीज़ मुझे पर्सनली अच्छा नहीं लगता था, क्योंकि हम लोग एक टीम वर्क करते थे, तो मैं नहीं चाहता था कि मेरा अकेले का नाम हो। मेरी हमेशा से यही सोच रहती कि हमारे पास एक हम लोगों की खुद की टीम हो और हम लोग टीम वर्क करें। तो हाँ, तो तो हम लोगों ने फिर सोचा कि यूट्यूब पे तमाम प्रकार के नाम है तो कुछ ऐसा यूनिक किया जाए कि लोग क्लिक करें उसको।
मैं उसी टीम के बारे में ही पूछ रहा था कि इसका मतलब कैसे
तो बस मैं इसी के लिए कि ठुल्लू टीम बना दी और ठुल्लू नाम से ही चलने लगा, फिर ठुल्लू बाज हो गया हम लोग।
तो कौन कौन साथी हैं आपके ठुल्लू बॉयज़ में?
हमारे तो मुख्य साथी जो है वीपी शर्मा हैं, सोनू डांसर हैं, एसएस लगाते हैं आगे अपने, राज नहीं बताएं कि एसएस क्यों लगाते हैं वो, और राहुल यादव हैं, गोविंद स्टंटर हैं, गोविंद चौहान हैं, और इसी तरीके से तमाम हमारे में महिला आर्टिस्ट भी हैं, प्रिशा सैनी हैं, संगम जी हैं, जंगल रिया हैं, कामिनी हैं, महिला आर्टिस्ट भी इसी तरह से।
हम्म। मतलब सारे लोग मिला करके ठुल्लू बॉयज़ ये ये बना।
हाँ, कुल मिला करके भैया 21-22 लोगों की हम लोगों की टीम है। और हाँ, 21-22 लोगों की टीम है, बहुत मज़ा आता है जब पूरी टीम एक साथ रहती तो।
तो मुझे ये बताएं गौरव कि आप लोगों ने कहीं सीखा भी है, अ, क्योंकि जैसे आपने संतोष श्रीवास्तव का नाम लिया तो वो कुछ इस तरह के कार्यशाला वगैरह आयोजित करते रहे हैं, तो आप लोगों ने कहीं सीखा है या ये नेचुरल तरीके से?
जी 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 जी। शुरुआत में तो जैसे शुरुआत में तो ये यूट्यूब से ही शुरू हो गया था, लेकिन एडवांस चीज़ें जानने के लिए बिना गुरु के ज्ञान नहीं मिलता। तो संतोष भैया का संरक्षण मिला और उन्होंने नुक्कड़ नाटक वगैरह कराया। तो नुक्कड़ नाटक जब वो कराया तो फ़ायदा उसका ये मिला कि हम लोगों को फील्ड में जो दिक्कतें होती थी वो दिक्कतें दूर हो गई। अभी हम लोग लाख दो लाख भीड़ हो, अगर हमको जो करेक्टर दे दिया जाएगा हम बिंदास उसको कर लेंगे, कोई दिक्कत हमको नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं भैया।
यानी भीड़ का प्रेशर नहीं होता।
भीड़ को हम शून्य मान के चलते हैं कि भीड़ हमारे सामने है ही नहीं, और अपना प्ले आराम से कर लेते हैं।
तो घर के लोगों का क्या सपोर्ट रहता है?
घर के लोगों को पिताजी का थोड़ा सा संकेत अच्छा नहीं रहता है, क्योंकि पिताजी नहीं चाहते कि <laughs> फिल्मी दुनिया से जुड़े। बाकी माताजी का बहुत बेहतरीन सपोर्ट रहता है। पिताजी जितना ही डांटते हैं माताजी उतना ही प्रोत्साहन हमको देती हैं, और वो पिताजी को ही उल्टा थोड़ा सा प्रेशर डालती है कि नहीं ठीक है करने दीजिए, दो एक साल और देखते हैं।
रोकती हैं।
आ, तो माताजी के सपोर्ट से अभी तक बहुत अच्छा रहा भैया, प्लस होता चला गया, माइनस नहीं मिला कहीं से।
आपने शुरुआत किया ठुल्लू बॉयज़ का, तो मैं ये जानना चाहता हूँ बीस इक्कीस लोगों की टीम है, हालांकि ये थोड़ा सा आपके लिए मुश्किल होगा ये पूछना, इसका जवाब देना, और मेरा ये, मैं ये जानना चाहता हूँ कि उन सब में कौन सा ऐसा व्यक्ति है, कौन सा ऐसा अभिनेता है या अभिनेत्री है जो लगता है कि हाँ ये बहुत दूर तक जा सकता है?
जी हाँ, मुझे एक एक अभिनेता जिसके माध्यम से ही मैं इस क्षेत्र से जुड़ा था, उसका नाम सोनू डांसर एसएस है, और वास्तव में वो लड़का डांस बहुत गजब का करता है। और मुझे लगता है कि अगर वो ध्यान अपना एकदम केंद्रित करके चला तो वो ज़रूर सफल व्यक्ति में गिनती होगी उसकी।
अच्छा, सोनू डांसर।
हाँ, और हाँ, और वीपी शर्मा एडिटिंग अगर अपना एकाग्र होकर करते रह गए तो वो एडिटिंग में मुझे नहीं लगता कि फिर उनका उनका कोई भोजपुरी या हिंदी लेवल का कोई कर पाएगा। बिल्कुल साउथ लेवल की एडिटिंग करते हैं वो, क्योंकि जो हम लोगों की स्पूफ होती है उस शूट और एडिट उन्हीं की ज़िम्मेदारी होती है ज़्यादातर करके।
अच्छा, एक्शन सीन बेहतरीन तरीके से फिल्माते भी हैं और एडिटिंग भी ज़बरदस्त होते हैं।
हाँ एकदम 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 एडिटिंग भी उन्हीं, एडिटिंग तो हम लोग उन्हीं के सर पे बांध दिए हैं कि एडिटिंग आप ही करिए, हम लोगों की बस की बात नहीं, हम लोग केवल प्ले कर लेते हैं। कैमरा वगैरह जैसे उनका भी, वो भी एक्टर हैं, वो भी सीन करते हैं, तो कैमरा वगैरह हम लोग पकड़ लेते हैं, लेकिन एडिटिंग की ज़िम्मेदारी उन्हीं के सर पर बांध दी जाती है कि ये आपकी ज़िम्मेदारी है।
चलिए, अब मैं जानना चाहता हूँ कि आ, आप इस फ़िल्म में काम कर रहे हैं, आगे भी आ, बहुत सारे प्रोजेक्ट आपको मिल आ, मिलेंगे क्योंकि आप लोगों की पॉपुलैरिटी जो है दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है।
जी जी जी।
तो ठुल्लू बॉयज़ का क्या आ, आ, सोच क्या है, क्या आप उन्होंने सोच रखा है कि भविष्य में क्या करना है और किस तरीके का काम करना है, और आपकी टीम का फ़िल्मों को लेकर के क्या विजन है?
जी बड़े भैया, ये तो आप लोगों का स्नेह है कि प्यार तो वास्तव में बहुत मिल रहा है, जहाँ जा रहे हैं वहाँ दो एक लोग पहचान ले रहे हैं, ये हम लोगों की कमाई असली है। तो आगामी हम लोगों की फिल्म जैसे कमांडो एक पार्ट बना था, उसमें मैं, मेरा रोल नहीं था, लेकिन मेरा रोल अच्छा हो रहा है धीरे धीरे, इंस्टाग्राम वगैरह पे भी अच्छा चल रहा है। तो सूरज मदेशिया जी हैं, वो कमांडो टू बना रहे हैं, जो कि उस सेकंड पार्ट में लीड विलन हमको किए हैं। तो आगामी हमारा प्रोजेक्ट ये है। आ, हाँ, आगामी प्रोजेक्ट ये
अच्छा, और ठुल्लू बॉयज़ को लेकर के इसको ऐसे ही चालू रहेगा
ठुल्लूबाज को लेकर के ये है कि ये हम चाहते हैं कि एक प्रोडक्शन हाउस हमारा खुद का हो जाए, ताकि जैसे आज के सम, आज के समय में दिक्कत ये हो रही है कि हमको काम किसी न किसी से मांगना पड़ रहा है, चूँकि जो बड़े आर्टिस्ट हैं कहीं न कहीं वो अपना कब्जा जमाए हुए हैं, और चूँकि अच्छे हैं तो कब्जा जमाएंगे ही, हम लोग शुरुआत कर रहे हैं तो इतने जल्दी हम लोगों को कोई जान नहीं जाएगा। इसलिए हम लोग ठुल्लूबाज यही हमारा माध्यम है कि हमको अपनी बातें अगर किसी के सामने रखनी है तो अपना प्रोजेक्ट दिखाने के लिए हम अपने प्लेटफॉर्म के बदौलत ही कहीं जा सकते हैं।
तो अपने प्लेटफॉर्म के लिए
या जैसे अब हमको कुछ दिखाना होगा तो हमको हमारा प्रोजेक्ट होना चाहिए, तो हम अपना प्रोजेक्ट किसके माध्यम से दिखाएंगे? कोई आज के ज़माने में सहयोग करने वाला है नहीं, लेकिन हम लोग ठुल्लूबाज इसीलिए बनाए कि हमारा खुद का प्रोडक्शन होगा, हम लोग खुद अपना जो बजट लगता है उसमें लगाते हैं, और सबके सामने पेश करने का अच्छा तरीका यही होगा हम लोगों के लिए।
क्या कहेंगे लोगों से, अपने दर्शकों से जो आपको देखते हैं, प्यार करते हैं?
मैं बस यही चाहूँगा कि जिस तरीके से आप लोग हमको प्यार दे रहे हैं, पूरी टीम को प्यार दे रहे हैं, इसी तरीके से प्यार देते रहिए, दुलार देते रहिए। और ज़्यादा समय नहीं लेते हुए मैं ज़रूर आप लोगों को जो चाहिए वो नया विलन आपको मार्केट में आज़मगढ़ की धरती से ज़रूर मिलेगा।
एक आखिरी चीज़ और हमारे दर्शकों के लिए करें आप, भले ही आप इस फिल्म के गेटअप में हैं, यम के गेटअप में हैं, लेकिन अपनी साउथ के किसी स्पूफ का कुछ डायलॉग हो अगर प्ले करके दिखाएं, एक वो आजमगढ़ वाला थोड़ा करके बता दीजिए, कुछ भी जो भी आपको आता हाँ हाँ बिल्कुल,
जी। मैं इंस्टाग्राम वाला एक डायलॉग मार देना हूँ, आजमगढ़ पे है कि रडार में आओगे तो रगड़ दिए जाओगे, तोड़ के रख देंगे अगर अकड़ दिखाओगे, दिखाएंगे असलियत रंगबाजी का तुमको भी, कभी घूमते घुमाते जब आजमगढ़ आओगे।
क्या बात है। तो देखा आपने, हमने बात किया ज़बरदस्त अभिनेता, उभरता हुआ सितारा आजमगढ़ का गौरव पांडे से जो एक प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं, यम के किरदार में हैं और आखिर में उन्होंने बताया कि आजमगढ़ में आओगे, यानी कि रडार में आओगे तो रगड़ दिए जाओगे। हमारी शुभकामनाएं गौरव के साथ है और उन तमाम लोगों के साथ है जो इस तरह की फील्ड में काम कर रहे हैं, रात दिन मेहनत कर रहे हैं और अपनी प्रतिभा को प्रदर्शित करके किसी मुकाम पे अपने आप को पहुंचाना चाहते हैं, लोगों को दिखाना चाहते हैं कि आजमगढ़ के लोग, लोगों में भी बेशुमार प्रतिभा है। ऐसे तमाम लोगों की हमारी जो खोज है वो जारी रहेगी। ऐसे तमाम लोगों से आपको मिलाते रहेंगे और उनके दिल की बात को आप तक पहुंचाते रहेंगे, क्योंकि BADLEGA BHARAT की यही कोशिश है कि वो लोगों की बात करे, देश की बात करे। शुक्रिया। और किसी विधानसभा में और देखते हैं वहाँ की जनता क्या कह रही है 2022 में किसकी सरकार। शुक्रिया।